गाइस मैं खुशरू आपका स्वागत करती हूँ Akhbar Bani Gossips में। गुटका भट्ट, ओ Pooja Bhatt, एक्चुअली में Pooja Bhatt है, गुटका भट्ट नाम रखा गया है भाई, इनका भी एक, एक हैशटैग चल रहा है और बोला जा रहा है गुटका भट्ट है, घर में गुटका भट्ट है, क्योंकि हमेशा चबाती तो च्युइंगम रहती है पर लगता है गुटका जो है मुँह में है। पर इन्होंने ही बहुत गंदी चीज़ कर दी जो कि सोशल मीडिया पर लोगों ने अब मुद्दा उठा लिया है और मुझे लगता है उठाना भी चाहिए। मनीषा जो है बहुत रियल है, ऐसा करके भी बैठ जाती है, ऐसा करके, मतलब कल जब बैठी थी तब ऐसा लग रहा था कि जैसे सुपारी काट के मुंह में डाल रही हो, ऐसा अभी मैं भी बैठी हूँ क्योंकि बहुत आराम से लगता है मुझे, मतलब कि बहुत नेचुरल लगता है, रियल लगता है। भाई रियलिटी शो का अगर रिव्यू कर रहे हो तो रियल तरीके से करो ना, तो मैं जैसे बैठती हूँ, मैं जैसी हूँ, मैं भी वैसे रहती हूँ। तो मनीषा जो है आटा गूंद रही है ऊपर सेल्फ के किचन में, प्लेटफॉर्म पे काफ़ी सारी चीज़ें हैं, तो नीचे बैठ के जो है अच्छे से आटा गूंद के जो है वो रख देती है वो चीज़। और ये आशिका शायद बाउल वाउल कुछ भूल जाती है, वहाँ पर रख के उठाना भूल जाती है। ये आम चीज़ें हैं ना घर में, कभी कभार हम लोग नीचे बैठ के आटा गूंद देते हैं, धनिया हम लोग छील लेते हैं, पत, आ, कुछ कुछ चीज़ें छील के ऐसा कर देते हैं, सब लोग इकट्ठे लहसुन छीलने बैठ जाते हैं, ये सब चीज़ें हैं सबके घरों में होती है, सब चीज़ें कहीं पर रख के कुछ भूल जाते हैं। पर यहाँ पर Pooja Bhatt जो है खुद के ही घर में बहुत ही पराये के जैसा रहती है, इसीलिए उनको रियलिटी जो है समझ में नहीं आती है। ये चीज़ें जो हैं सोशल मीडिया पर लोग बोल रहे हैं और बोल रहे हैं कि Pooja Bhatt जो कि मतलब कि Pooja Bhatt ने आके बोला कि ये कैसे लोग हैं, यहाँ पर इतने सारे कैमरा हैं, इतने सारे कैमरों में इतनी ज़्यादा गंदे तरीके से ये रहते हैं, कहीं पर भी कोई चीज़ फेंक देते हैं, कहीं पर भी कोई चीज़ रख देते हैं, कैसे भी बैठ जाते हैं, कैसे भी उठ जाते हैं। तो ये चीज़ें जो है देखने के बाद, मनीषा की ऐसी चीज़ें देखने के बाद, बाउल देखने के बाद जो है Pooja Bhatt ऐसी चीज़ें बोल रही है, तो डेफिनेटली है, तो फिर जनता तो बहुत सारी भड़ास जो है वो निकालेगी ही, इसलिए गुटका, गुटका भट्ट जो है नाम भी रखा है। और उसके बाद जो है ये भी बात बोला है कि ये रियलिटी शो है, रियल चीज़ें देख रही है इसीलिए कनेक्ट हो रही है, तुम खुद के ही घर में रियल नहीं हो इसीलिए तुम्हें रियल चीज़ें भी पता नहीं है कि क्या होती है। हालांकि ये क्लासी लोग होते हैं, बड़े लोग होते हैं, तो ये एक्चुअली में इतना ज़्यादा फेक बन जाते हैं कि अकेले में भी जो है अपना असली चेहरा नहीं देख पाते। क्या कहते हैं भाई, हम तो रियल है, हमें तो बड़ा मज़ा आता है ऐसी चीज़ें देखने में, नीचे बैठ के आटा गूंदना, लहसुन छीलना <laughs> और नीचे लेट जाना। सलमान खान भी खुद ऐसा करते हैं। क्या कहते हैं आप? इसी के साथ मैं लेती हूँ इजाज़त, नमस्कार।